Calculate the level of mercury when tube is slowly pushed down by 10 centimeter. यहाँ पर चल क्या रहा है, हमारे पास एक बैरोमीटर टाइप का सेटअप है। यहाँ पर एक इस तरीके से ट्यूब है, ट्यूब के अंदर एक गैस ट्रैप्ड है यहाँ पर, जिसको हम ideal gas मान के चलेंगे, और उसका कुछ प्रेशर होगा, उसका कुछ वॉल्यूम होगा, उसका कुछ टेम्परेचर होगा, ठीक। लेकिन यहाँ पर ये मर्क्यूरी ऊपर क्यों आया है? मर्क्यूरी इसलिए ऊपर आया है क्योंकि हम फ्लूइड्स में ये सब पढ़ चुके हैं कि यहाँ पर प्रेशर इस तरीके से होगा। मान लो हमारे पास बाहर कुछ है पी ए टी एम, कुछ एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, मान लो उसको पी नॉट भी हमने बोला हुआ है। तो यहाँ पर प्रेशर एटमॉस्फेरिक प्रेशर है तो यहाँ पर भी एटमॉस्फेरिक प्रेशर होगा, लेकिन यहाँ से हम ऊपर जाते हैं तो प्रेशर कम हो जाएगा, हमारे पास इसका कुछ प्रेशर आ जाएगा जो कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर से कम है, इसीलिए तो यहाँ से ऊपर फ्लूइड चला गया है, राइट। क्वेश्चन में पूछा क्या जा रहा है, हमें बताया गया है कि यहाँ पर पहले इसकी हाइट थी थर्टी सेंटीमीटर, इसकी भी हाइट थी थर्टी सेंटीमीटर, टोटल था ये सिक्सटी सेंटीमीटर। हमने इसको दबा दिया नीचे थोड़ा सा इस तरीके से, कितना दबाया, टेन सेंटीमीटर। तो देखो ये यहाँ से नीचे आ गया, ये इसी का बाद वाला डायग्राम है। हमें बताना है कि फाइनली ये जो इसकी हाइट रहने वाली है मर्करी की, वो कितनी रहने वाली है। कैसे सॉल्व करोगे, P V is equal to N R T यहाँ पे लगाना है, लेकिन जो प्रेशर आप यूज़ करोगे उसमें इस बार फ्लूइड के कॉन्सेप्ट थोड़े से यूज़ हो जाएंगे। कुछ चीज़ें और मैं आपको बता देता हूँ। हमारे पास ये जो ट्यूब का एरिया है, है ना, ट्यूब का A is equal to area of tube, और क्योंकि इसको स्लोली पुश किया है, इक्विलिब्रियम में हम पूरे समय मान रहे हैं, हम मानेंगे T is equal to same everywhere, हमेशा everywhere and all the time temperature same. तो P V is equal to N R T की एप्लीकेशन है। अब वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। क्वेश्चन को सॉल्व करना शुरू करते हैं। यहाँ पर आपको पता है सबसे ज़्यादा अजीब चीज़ जो लगेगी कि प्रेशर को हम इस बार मर्करी की टर्म्स में ही लिखेंगे, पास्कल की टर्म्स में नहीं लिखेंगे। मर्करी के कितने सेंटीमीटर उसकी तरीके से लिखेंगे तो देखना बड़ी आसानी से सॉल्व हो जाएगा। ऑल राइट, सबसे पहले मान लो इसका इनिशियली था प्रेशर पी वन, वॉल्यूम था वी वन, टेम्परेचर था टी नॉट लिख दो, टेम्परेचर तो कांस्टेंट ही है। वहाँ से हमारी गैस चली जाती है P two V two and temperature है टी नॉट. क्योंकि टेम्परेचर सेम है, नंबर ऑफ मोल सेम है, तो हमारे पास गैस की इक्वेशन क्या है, P V is equal to N R T, है ना। ये चीज़ें सेम है तो हम क्या लिख सकते हैं, यहाँ से हमें पता चलता है P one V one will be equal to P two V two, correct, okay.
हम्म, सॉल्व कैसे किया जाए? देखो प्रेशर इनिशियली क्या है, P1 की वैल्यू कितनी है इनिशियली, यहाँ पर प्रेशर कितना था हमारे पास, यहाँ पर था P A T M, उसके बाद हम ऊपर गए हैं तो प्रेशर कम हो जाएगा, तो P1 की वैल्यू हो जाएगी P naught minus rho G H. अब इस तरह की कैलकुलेशन में कॉम्प्लिकेशन ना हो तो इसे सिंप्लीफाई करेंगे, हम सभी जगह प्रेशर को यूज़ करेंगे इन सेंटीमीटर ऑफ मर्करी। तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर कितना होता है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है हमारा 76 cm of Hg minus यहाँ से ऊपर हम कितना है 30 सेंटीमीटर आए हैं, तो सीधे सीधे हो जाएगा 30 centimetre of Hg which is equal to ये कितना हो जाता है हमारा 46 centimetre of Hg, correct. आपको चाहिए इसको पास्कल में निकालना है तो आप कैसे करोगे इसको सॉल्व, रो जी एच फॉर्मूला लगा दो तो आपको यही वैल्यू पास्कल में आ जाएगी। कैलकुलेशन अपनी ज़बरदस्ती हमें करने की ज़रूरत नहीं है, इसलिए हम इसको यहीं पर रोक देंगे। P2 की वैल्यू कितनी दिख रही है हमें, फाइनली जो प्रेशर होगा यहाँ पर प्रेशर कितना होगा, देखो यहाँ पर तो अभी भी प्रेशर है P naught minus X centimetre of H G. P two की वैल्यू हो जाएगी P naught minus rho G X which is equal to 76 minus x centimeter of Hg। ठीक, V1 के बारे में क्या बोल सकता हूँ, V1 की वैल्यू कितनी है, ये वैल्यू है हमारे पास, वॉल्यूम हो जाएगी एरिया इंटू हाइट, ये हो जाएगा एरिया इंटू 30 सेंटीमीटर। जो भी यूनिट्स आ रही है अभी, metre cube, centimetre cube, centimetre into metre square, अभी यूनिट पे मत जाओ, सब कैंसिल आउट होनी है, आप देखोगे। V2 की वैल्यू कितनी है, यहाँ पर V2 देखो ट्यूब का क्रॉस सेक्शन का एरिया तो वही है, इस बार ये वाली लेंथ कितनी है कौन बता सकता है। देखो हमने इसको 10 सेंटीमीटर डाउन किया है, टोटल ये था 60, अब ये वाली कितनी बचती है 50, 50 में से भी x हटा दोगे तो ये कितना बचता है 50 माइनस एक्स, 60 माइनस एक्स नहीं होगा तो V2 हो जाएगा 50 minus x centimetre multiplied by area. P1, P2, V1, V2 सब आ गया, वैल्यू रखते हैं, आंसर आ जाएगा। देखो 46 cm of Hg, ये हो गया हमारा P1 multiplied by V1 multiplied by A into 30 will be equal to P2 की वैल्यू कितनी है 76 minus x, 76 minus x centimetre of Hg multiplied by V2 की वैल्यू कितनी है 50 माइनस एक्स।
into A. बस यहाँ पर देखो एरिया से एरिया कट गया, सेंटीमीटर ऑफ एच जी से centimetre of H G, unit unit गई काम से, ठीक है। तो कन्वर्जन का जो फैक्टर था वो वैसे भी हमारे काम नहीं आने वाला। हमारी इक्वेशन बहुत ही सिंपल हो जाती है अब। Forty six into thirty is equal to seventy six minus x multiplied by fifty minus x. इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। देखो ये लेफ्ट हैंड साइड पर हमारे पास वैल्यू आई one three eight zero is equal to, यहाँ पर ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनती हुई नजर आ रही है, x square minus seventy six plus fifty हो जाएगा one twenty six x plus three eight zero zero. से आप लिख सकते हो x square minus one twenty six x plus two four two zero is equal to zero. ये है हमारी क्वाड्रेटिक इक्वेशन। इसको सॉल्व करते ही आंसर आ जाएगा। सॉल्व मैं आपके लिए कर देता हूँ इसको। x की वैल्यू आती है यहाँ से माइनस बी, यानी कि one twenty six plus minus under root of one twenty six का square minus four into two four two zero divided by two. इससे हमें वैल्यू मिलती है sixty three plus minus thirty nine. Answer centimetre में आएगा। क्यों? क्योंकि सब जगह हम सेंटीमीटर के हिसाब से कैलकुलेशंस कर रहे थे। तो यहाँ पर कौन सा वाला ऑप्शन सही है? इससे हमें दो वैल्यूज़ मिलती हैं। कौन कौन सी मिलेगी? One zero two centimetre and twenty four centimetre. ये वाली हमारे काम की नहीं है, ये twenty four centimetre is the right answer. अब देखो 24 सेंटीमीटर आंसर आ गया, लेकिन आपसे और भी तरीके से सवाल पूछा जा सकता। आपसे पूछा जा सकता कि मरकरी का जो लेवल है उसमें कितना ड्रॉप आया। तो ये था 30, ये है 24, तो ये जो ड्रॉप होगा वो होगा 6 सेंटीमीटर। इस तरीके से घुमा फिरा करके आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। कॉन्सेप्ट्स हमारे क्लियर होने चाहिए। अब इसी का एक मॉडिफाइड क्वेश्चन और देखते हैं। इस क्वेश्चन में हमारे पास एक इस तरीके से ट्यूब है जिसमें यहाँ पर कोई सी गैस भरी हुई है और यहाँ पर मर्करी है हमारे पास, और यहाँ पर हमने इसको घुमा दिया इस तरीके से, ये ऊपर से ओपन है तो इसको घुमा देंगे तो अब ये जो ट्रैप्ड गैस थी वो ऊपर की तरफ आ जाती है। अभी जाहिर सी बात है ग्रेविटी इसको नीचे खींच रही थी, अब ग्रेविटी इसको बाहर की तरफ इधर खींच रही है, तो ये x की वैल्यू 20 सेंटीमीटर से तो बड़ी ही होगी। हमें बताना है वो x की वैल्यू कितनी है। अगेन इसमें हमें अज्यूम क्या करना है, t is equal to constant है ना, और हमारे पास एरिया A है, cross section A is equal to area. और वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो।
सॉल्व करना शुरू करते हैं। सबसे पहली चीज़, अगर मरकरी यहाँ पर कॉलम 10 सेंटीमीटर का था, सबसे पहली चीज़ तो मरकरी का कॉलम यहाँ पर अभी भी 10 सेंटीमीटर का ही रहने वाला है। This will be 10 centimetre. Alright, और एक चीज़, बाहर एटमॉस्फेरिक प्रेशर अगर पी नॉट था तो यहाँ भी एटमॉस्फेरिक प्रेशर पी नॉट ही रहने वाला है। इनिशियली मेरा प्रेशर था पी वन, उसकी वैल्यू क्या कोई मुझे बता सकता है? यहाँ पर जो प्रेशर है, this is situation number one, P one की वैल्यू हो जाएगी पी नॉट, यहाँ पर था प्रेशर पी नॉट, और फिर हम लिक्विड में नीचे आए तो प्लस रो जी एच हो जाएगा, P naught plus rho G H. Atmospheric pressure कितना होता है? 76 centimetre of H G, plus हम नीचे जो आए हैं उससे फिर प्रेशर बन बढ़ जाएगा 10 centimetre, 76 plus 10 is will equal to 86 centimetre of H G. ठीक, क्या मैं we one लिख सकता हूँ? We one की वैल्यू कितनी है? We one की वैल्यू आ जाएगी यहाँ पर एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन, जो भी इसका एरिया मल्टीप्लाइड बाई ये वाली लेंथ जो है 20, तो ए इंटू ट्वेंटी सी एम यहाँ पर मैंने लिख दिया। क्या मैं पी टू लिख सकता हूँ? पी टू की वैल्यू क्या हो जाएगी? देखो यहाँ पर एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, इस बार मैं ऊपर जा रहा हूँ तो यहाँ पर प्रेशर कम होगा, एटमॉस्फेरिक प्रेशर से कम होगा। कितना हो जाएगा? P two is equal to seventy six minus ten centimetre, which will be equal to 66 centimeter of mercury. Alright, V2 की वैल्यू कितनी है? V2 की वैल्यू ये वाला वॉल्यूम हो जाएगा, एरिया इंटू लेंथ, तो वो हो जाएगा A into x. हमें ये पता करना है। क्या कांस्टेंट है? टेम्परेचर कांस्टेंट है, नंबर ऑफ मोल्स कांस्टेंट है, तो हम लिख सकते हैं, हम लिखेंगे P1 V1 is equal to P2 V2। ठीक, वैल्यूज रखना शुरू कर दो। P1 की वैल्यू कितनी है? 86 cm of Hg multiplied by V1 की वैल्यू आ रही है A into twenty centimetre is equal to P2 की वैल्यू आ रही है 66 centimetre of Hg multiplied by area की वैल्यू है A into x. यहाँ पर देखो सारी की सारी यूनिट्स भी कटती आ रही हैं, centimetre of H G centimetre of H G से कट जाएगा, एरिया से एरिया कट जाएगा, और अब एक्स की जो वैल्यू आने वाली है वो सेंटीमीटर में आएगी क्योंकि दूसरी तरफ यूनिट ही हमने सेंटीमीटर छोड़ी हुई है। एक्स की वैल्यू यहाँ से आ जाती है 20 multiplied by 86 upon sixty six centimetre. Solve करो इसको तो ये आ जाएगा approximately 26.1 unit centimetre. This is our आंसर। देखो आदत डाल लो, सेंटीमीटर ऑफ मर्करी की टर्म्स में भी प्रेशर को लिखा जा सकता है। इसको बार बार पास्कल में यहाँ पर कन्वर्ट करने की ज़रूरत नहीं है, करोगे तो एक कन्वर्जन फैक्टर ही यहाँ पर आने वाला है, रो जी एच हो जाएगा बेसिकली, पर वो दोनों तरफ रो जी एच होगा, कैंसिल होगा कैंसिल होगा, कोई ज़रूरत नहीं है। हम सेंटीमीटर एफ एच जी या फिर एम एम ऑफ एच जी में कैलकुलेशन कर सकते हैं। अब इसी का और एक अच्छा सा मॉडिफिकेशन सॉल्व करते हैं। बहुत अच्छा सवाल है। Calculate the length of trapped gas column when the tube is tilted by an angle of 37 degree. तो हमारे पास ये ट्यूब थी जो ऊपर से ओपन है, इस बार ध्यान देना इसको, है ना। इसको हमने सिर्फ इस तरीके से घुमा दिया 37 डिग्री पर, तो चेंज क्या आएगा? देखो बाहर एटमॉस्फेरिक प्रेशर तो हमारा कितना था, P naught which is equal to 76 centimetre of H G. यानी इसका मतलब गैस का टेम्परेचर, प्रेशर कितना था, 76 सेंटीमीटर एटमॉस्फेरिक, 10 सेंटीमीटर ये ऐड हुआ है, 86 सेंटीमीटर ऑफ एच जी था। यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर भी है 76 सेंटीमीटर ऑफ एच जी जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, तो यहाँ अंदर प्रेशर कितना हो जाएगा, इस बार हम ऐसे नहीं आ सकते, वो हमें वर्टिकल वाली हाइट लेनी पड़ती है ना, ये वाली हाइट का कंपोनेंट बेसिकली यहाँ पे ट्रिग्नोमेट्री का इन्वॉल्व कर दिया गया है। बहुत ही आसान पिछले सवाल जैसा क्वेश्चन है ये। वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो, एक्स की वैल्यू बताओ क्या है। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है 21 सेंटीमीटर। देखते हैं कैसे। हमारे पास P1 की वैल्यू कितनी है, P1 initially this is situation number 1, this is situation number 2। P1 की वैल्यू है PATM plus 10 cm which is equal to 76 plus 10 which is equal to 86 cm of Hg। P2 की वैल्यू कितनी है, यहाँ पर प्रेशर कितना हो जाएगा, तो उसके लिए हमें ये वाली हाइट देखनी पड़ेगी, राइट, ये वाली हाइट, ये हाइट कितनी है। हम बनाएंगे यहाँ पर इस तरीके से ट्रायंगल। अगर ये लेंथ है 10, है ना, क्योंकि मर्क्यूरी कॉलम की हाइट, वो ट्यूब बहुत ही पतली है, इसकी जो हाइट है वो चेंज नहीं होगी, ये यहाँ पर अभी भी इतना ही है। ये है 10 सेंटीमीटर, ये है 37 सेंटीमीटर। तो देखो 10 सेंटीमीटर वाला है, इसमें या तो ये वाली वैल्यू 6 होगी तो ये 8 होगा, या फिर ये 8 होगा तो ये 6 होगा। देख के हमें पता चल रहा है इसकी वैल्यू 6 सेंटीमीटर आने वाली है, इसकी वैल्यू 8 सेंटीमीटर आने वाली है। पी टू की वैल्यू आ जाती है 76 प्लस सिक्स सेंटीमीटर, यानी कि eighty two C M of H G. Pressure में थोड़ी सी कमी आ गई है। अगेन हमारे पास इक्वेशन क्या है, P one V one is equal to P two V two. Values रखना शुरू करते हैं। पी वन की वैल्यू थी eighty six into V one की वैल्यू कितनी है, twenty times area of cross section, area into length, twenty into A is equal to P two की वैल्यू है एट्टी टू इंटू, अब की बार हमारे पास वॉल्यूम हो जाएगा ये वाली length x multiplied by area, x into A. A से ए कट गया, हमारे पास x की वैल्यू कितनी आ जाती है, x is equal to twenty multiplied by eighty six upon eighty two, या फिर इसी को मैं लिख सकता हूँ twenty multiplied by forty three upon forty one. अब बस इसे सॉल्व करना है, अप्रॉक्सीमेशन करना है। आंसर तो हमारा आ चुका है। इसको अप्रॉक्सीमेट करने के लिए ट्वेंटी लिखो, ऊपर वाले को मैं लिख देता हूँ, देखो forty one plus two divided by नीचे है फोर्टी वन। यहाँ पर मैं फोर्टी वन कॉमन ले लूँगा तो यह आ जाएगा twenty multiplied by one plus two divided by forty one, which is equal to twenty plus twenty into two divided by forty one. तो ये आ जाता है अप्रॉक्सीमेटली इसकी वैल्यू वन हो जाती है और इसकी वैल्यू आ जाती है ट्वेंटी वन सेंटीमीटर। यही हमारा करेक्ट आंसर है। तो हमें ध्यान क्या देना है कि जो प्रेशर बढ़ता है, फ्लूइड्स का कॉन्सेप्ट है, वो वर्टिकल वाली हाइट के कारण बढ़ता है, टेढ़ी वाली लेंथ को कंसिडर नहीं करना है। और ऐसे क्वेश्चन तो अभी हमने बहुत सारे कर रखे हैं। और एक बहुत ही अच्छा वेरिएशन देखते हैं। एक और बहुत अच्छा सवाल, इसमें देखो हमारे पास क्या हो रहा है, एक इस तरीके से गैस ट्यूब है जिसकी टोटल लेंथ कितनी है, twenty plus ten plus ten, forty centimetre. बीच में मर्करी है, इधर कोई सी गैस वन है, इधर कोई सी गैस टू है, हमें नहीं पता क्या है, लेकिन सारी की सारी सेम टेम्परेचर पर है। ऑलराइट, क्यों है, ये मेटल है, कंडक्ट कर रही होगी, ओवर टाइम कर ही रहेगी कंडक्ट, ठीक है। तो यहाँ पर हमने इसको रोटेट कर दिया इस तरीके से। देखो अभी क्या होगा, जब ये हॉरिजॉन्टल है तो दोनों तरफ से प्रेशर बराबर लग रहा होगा, राइट, क्योंकि क्रॉस सेक्शनल एरिया बराबर है। क्रॉस सेक्शनल एरिया अलग भी हो सकता है और एडवांस लेवल का क्वेश्चन हो जाएगा फिर। और हमारे साथ और एक चीज़ होगी, जब हम इसको रोटेट कर देंगे यहाँ पर, अब दोनों के प्रेशर अलग-अलग हो जाएंगे। नीचे की तरफ प्रेशर ज़्यादा होगा, क्यों? क्योंकि यहाँ पे मरकरी का वजन भी इस तरफ आ रहा है, उसके कारण रो जी एच ऐड हो जाएगा। यहाँ पे जो भी प्रेशर होगा प्लस रो जी एच यहाँ का प्रेशर होगा। हम्म, तो हम कुछ टेम्परेचर वगैरह लिखना शुरू करते हैं। इसका प्रेशर मान लो इनिशियली है पी नॉट, इसका भी प्रेशर हो जाएगा पी नॉट, क्योंकि इनिशियली तो दोनों प्रेशर बराबर है, ये नहीं तो मर्करी इधर उधर आ सकता है। बाद में इसका प्रेशर हो जाता है पी वन, इसका प्रेशर हो जाता है पी टू। सवाल हमसे जो पूछा गया है वो ये है, हमें बताना है what is the initial pressure P naught. तो हम बहुत सारे क्वेश्चन इस तरीके के सॉल्व कर चुके हैं। वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है initial pressure P naught was 15 centimetre of mercury. कैसे आया ये, तो देखो सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमारे पास हमें एक चीज़ पता है कि पी नॉट दोनों में प्रेशर सेम था। क्या मैं देख के बता सकता हूँ दोनों का वॉल्यूम भी सेम है? दोनों का वॉल्यूम कितना है? आ, दोनों का वॉल्यूम है 10 सेंटीमीटर, 10 सेंटीमीटर लेंथ है, area of cross section A है, तो दोनों का ही वॉल्यूम हो जाता है टेन ए टेन ए, तो दोनों का वॉल्यूम भी बराबर है। थर्मल इक्विलिब्रियम में भी है स्टार्टिंग में ही, तो हमारे पास टेम्परेचर भी सेम है, पी वी टी दोनों का सेम है, तो दोनों के नंबर ऑफ मोल्स भी सेम हो जाते हैं। हमारे पास ये सारी वैल्यूज़ आ जाती हैं, लेकिन इनमें से ज़्यादा चीज़ों का हमें यूज़ करने की ज़रूरत पड़ेगी नहीं। देखो हमें इक्वेशन क्या यूज़ करनी है, फाइनली हमारे पास दोनों ही गैसेस के लिए प्रेशर और वॉल्यूम अलग अलग हो चुके हैं, लेकिन नंबर ऑफ मोल्स इसके जितने यहाँ थे वही यहाँ पर है, इसके जितने नंबर ऑफ मोल्स थे वही यहाँ पर है। दोनों का टेम्परेचर पहले और बाद में वो भी सेम है, टेम्परेचर सब जगह सेम रह रहा है। तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं P naught V naught is equal to P one V one is equal to P two V two. ठीक, अब एक चीज़ हम कर लेते हैं, यहाँ पर देखो सभी का जो है क्रॉस सेक्शनल एरिया, वो एरिया है ए, तो वॉल्यूम्स को हम इनकी लेंथ की टर्म में लेकर के आ जाते हैं। यहाँ पर देखो यही इक्वेशन बन जाएगी हमारी P naught into V naught को मैं क्या बोल सकता हूँ, area multiplied by ten centimetre, ये area into ten centimetre, P naught into ten A is equal to P one. अब इसका वॉल्यूम कितना हो जाएगा, टेन सेंटीमीटर पहले था और ये दस सरक गया है फाइव, तो ये टोटल कितना हो जाता है, ये हो जाता है हमारा फिफ्टीन सेंटीमीटर। और ये वाला कितना हो जाएगा बताओ, पहले था ये टेन सेंटीमीटर, यहाँ से यहाँ तक टेन, नीचे सरक गया है फाइव, तो ये बचता है सिर्फ five centimetre. P one into fifteen A जो कि हमारा वी वन है will be equal to P two multiplied by V two की वैल्यू क्या है, P two into V two की वैल्यू आ जाती है फाइव ए। यहाँ से हमें पता चलता है, देखो सब जगह से आप फाइव का फैक्टर काट दो, सब जगह से ए इस तरीके से कट जाएगा। हमें पता चलता है Two P naught is equal to three P one is equal to P two. यहाँ से मैं लिख सकता हूँ P two is equal to three times P one and P naught is equal to one point five times P one. ये आ गई हमारे पास इक्वेशन नंबर वन। हमने अभी वॉल्यूम्स को कंपेयर कर लिया। अब हमें और एक इक्वेशन चाहिए। अभी हमारे पास रिलेटिवली तो पता चल गया, अगर मुझे पी वन पता चल जाए तो मैं पी टू और पी नॉट फटाक से निकाल दूँगा, पर एक भी प्रेशर अभी मुझे पता नहीं है। उसके लिए हम यहाँ पर प्रेशर वाली कैलकुलेशन कर लेंगे, बहुत ही आसान है। देखो पी टू और पी वन के बीच में मैं एक रिलेशन निकाल सकता हूँ। हम लिख सकते हैं P two is equal to P two किसके बराबर है, P one plus rho g H will be equal to P two. P two is equal to P one plus rho g H, यानी कि P two is equal to P one plus कितना है ये ट्वेंटी सेंटीमीटर कॉलम यहाँ था तो ये भी होगा twenty centimetre of H G. अब अगर मैं सारी calculation centimetre of H G, centimetre of H G, centimetre of H G में करूँ तो देखो यहाँ से मेरी लाइफ बहुत आसान हो जाएगी। पी टू की जगह लिख दो, पी टू की जगह लिख दो three times P one, three P one is equal to P one plus twenty. तो यहाँ से मुझे मिल जाता है two P one is equal to twenty, यानी कि P one is equal to ten, ten what. सारी calculations are in C M of H G, C M of H G. अब मेरे पास पी वन आ चुका है तो देखो पी टू और पी नॉट भी निकाल सकता हूँ मैं। P two is equal to thirty centimetre of H G and जो हमसे पूछा था पी नॉट उसकी वैल्यू आ जाएगी वन पॉइंट फाइव, यानी कि fifteen C M of H G. Fifteen centimetre of mercury के बराबर हमारा आंसर आ गया इनिशियल प्रेशर जो हमसे पूछा था। लेकिन हमसे अगर पास्कल में ऑप्शन पूछा जाएगा तो इसी को हम पास्कल में कन्वर्ट कर लेंगे। फिफ्टीन सेंटीमीटर बेसिकली हमें रो जी एच कर देना है, डेंसिटी ऑफ मरकरी यूज़ करेंगे, वो होती है कितनी होती है one three six zero zero kilogram per metre cube multiplied by gravity multiplied by height कितनी यूज़ की जाएगी यहाँ, एच will be fifteen centimetre यानी कि पॉइंट वन फाइव मीटर, जिसकी वैल्यू आ जाती है two point zero four into ten raise to power four pascal. हमारे पी वन की वैल्यू आ जाएगी one point three six into ten raise to power four pascal और पी टू की वैल्यू आ जाएगी उसी को थ्री टाइम्स कर दो यहाँ पर आप, six three eighteen, four point zero eight into ten raise to power four pascal. यही हमारा आंसर आ जाता है। इसको मैं सीधा करूँगा कि उल्टा करूँगा, नीचे मरकरी आएगा, ऐसे करूँगा तो फिर नीचे मरकरी आएगा, मरकरी ऊपर नीचे करता रहेगा। लेकिन आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, उससे मुझे बहुत सपोर्ट मिलता है। मुझे सपोर्ट करने के लिए आप इस क्यू आर कोड को स्कैन करके डोनेट भी कर सकते हो, ताकि मैं ऐसे और भी वीडियोज़ आपके लिए बना पाऊँ। हाई क्वालिटी वीडियोज़ सभी तक पहुँचने चाहिए। And yes please YOLO series पूरी की पूरी देखो, पूरी की पूरी एब्सोल्युटली फ्री में यूट्यूब पे अवेलेबल है। कलरफुल नोट्स भी वहाँ पे आपको मिल जाएंगे। तो यूट्यूब पे आज ही सर्च करें YOLO physics और मेरे Vlogging Channel को भी सब्सक्राइब ज़रूर करें। हम मिलेंगे YOLO Series में।